हेलो एवरीवन, तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग मोशन का लास्ट लेक्चर। ठीक है, आज लास्ट लेक्चर है अपना मोशन का। ठीक है, आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं Two dimensional motion के बारे में। ठीक है, ये Two dimensional motion क्या होता है, तो देखो यार, अभी तक जो भी पार्टिकल हम लोग देख रहे थे, जिस भी पार्टिकल का मोशन देख रहे थे, वो सारे एक स्ट्रेट लाइन पाथ पे मूव कर रहे थे। ठीक है, हो सकता है वो पार्टिकल ऐसे जाए, फिर ज़्यादा हुआ तो लौट के आ रहा था, ऊपर जाएगा। मोशन अंडर ग्रेविटी में ऐसे ही देखा था अपन ने कि ऊपर जा रहा था, फिर थोड़ी देर बाद नीचे आ रहा था। तो वो भी क्या है, स्ट्रेट लाइन पे गया, स्ट्रेट लाइन पे आया। लेकिन अब जो रहेगा वो सारे मोशन कौन से थे, वन dimensional motion. ठीक है, लेकिन अब जो आएगा हम लोग वो देखेंगे कि पार्टिकल जो होगा वो एक कर्व्ड पाथ पे मूव करेगा, वो सीधे मूव नहीं करने वाला, स्ट्रेट लाइन पे मूव नहीं करेगा। वो कैसे पाथ पे मूव करेगा, तो कोई कर्व्ड पाथ पे मूव करेगा। ठीक है, जैसे इसके दो एग्जाम्पल होंगे, क्या क्या, एक हम लोग लेते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन। जैसे पहला एग्जाम्पल क्या होगा, प्रोजेक्टाइल मोशन। तो चलो यार डेफिनेशन पहले एक काम करते हैं, लिख लेते हैं कि Two dimensional motion क्या हुआ कि अगर पार्टिकल किसी एक प्लेन में, जैसे मान लो ये बोर्ड के प्लेन में हुआ, ठीक है, या ग्राउंड प्लेन में हुआ, ठीक है, तो अगर इस किसी एक प्लेन में अगर किसी कर्व्ड पाथ पे मूव कर रहा है तो उस मोशन को क्या बोलते हैं हम लोग, Two dimensional motion. तो क्या लिखते हैं कि if a particle, if a particle moves on curved path, ठीक है, moves on a curved path in a plane, in a plane, यार ये प्लेन कौन सा है, ऐसा नहीं इंडिगो और ये, ये जेट एयरवेज की, ये कौन सा कि जो प्लेन, जैसे प्लेन ऑफ बोर्ड या फिर जो ग्राउंड प्लेन हो गया, ठीक है, तो उस प्लेन की बात कर रहे हैं। In a plane then motion of that particle, then motion of that particle is called two dimensional motion, ठीक है, is called two dimensional motion. चलो देखते हैं यार Two dimensional motion का एग्जाम्पल क्या हुआ। ठीक है, एक होता है प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है, ये प्रोजेक्टाइल मोशन भी आज पढ़ेंगे। ठीक है, प्रोजेक्टाइल मोशन क्या होगा, जैसे मान लो आप ग्राउंड पे खड़े हो, ठीक है, ग्राउंड पे खड़े होकर के आपने क्या किया कि you velocity से ऐसे थीटा एंगल पे, ठीक है, कोई भी ये थीटा एंगल पे, थीटा एंगल थोड़ा बहुत पता होगा सभी को यार, ठीक है, ये थीटा की वैल्यू क्या होनी चाहिए, ये अदर देन जीरो, मतलब जीरो डिग्री नहीं होनी चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि आप ऐसे फेंक रहे हो, ठीक है, थीटा एंगल पे हम लोग कोई भी बॉल को ऐसे फेंके तो क्या होता है, ये बॉल ऐसे जाता है, थोड़ी देर बाद ऐसे वापस आता है, ठीक है। या फिर जैसे मान लो सपोज किसी छत पे आप खड़े हो, ठीक है, ये आप बिल्डिंग के ऊपर खड़े हो, ठीक है, जैसे ही आपके घर में बॉल आया, किस कोई अगर नीचे क्रिकेट खेल रहा है तो ये आप क्या करोगे, इधर की तरफ ऐसे बॉल उनको देना चाहोगे, ठीक है, कुछ खड़ूस लोग रख भी लेते हैं बॉल। तो अगर आप अच्छे इंसान हो तो क्या करोगे, बॉल को बेचारे इन बच्चों को दे दोगे, जो बच्चे यहाँ पे क्या कर रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएँगे कि ये ऑब्जेक्ट जैसे ही, ये बॉल जैसे ही आप ऐसे थ्रो करोगे, ये क्या होगा, ऐसे वापस आएगा। तो ये जो मोशन होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन। देखो यार, एक ये कर्व्ड पाथ पे मूव कर रहा है, अब स्ट्रेट लाइन मोशन नहीं रहा, यहाँ पे आपने फेंका ऐसे, वो ऐसे जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे मोशन को हम लोग क्या बोलते हैं, Two dimensional motion. और ये, ये कौन सा है, प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है। दूसरा एक और कौन सा होता है, तो सर्कुलर मोशन। कौन सा, सर्कुलर मोशन। अब एक बात देखो, सर्कुलर मोशन क्या होगा, जैसे मान लो ऑब्वियसली यार पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा हो, ये रेडियस क्या हो गया आर, ये क्या होता है सेंटर, ठीक है। तो अगर कोई पार्टिकल क्या हो रहा है, सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है, तो वो हमारा किसका एग्जाम्पल होता है, सर्कुलर मोशन का। तो यहाँ भी क्या हो रहा है कि पार्टिकल एक कर्व्ड पाथ पे मूव कर रहा है, कि ये हमारा एक कर्व है और इसी के ऊपर पार्टिकल मूव कर रहा है, ठीक है। जैसे मान लो सपोज अगर देखा जाए तो जो घड़ी की जो निडल होते हैं, ठीक है, वॉच के जो निडल होते हैं वो ऐसे मूव करते रहते हैं, तो वो भी कैसा मोशन होता है, सर्कुलर पाथ पे। सपोज आपके अगर सोसाइटी में पार्क वगैरह है, कोई सर्कुलर पार्क है, अगर आप दौड़ने जाते हो तो आपका मोशन कौन सा हुआ, सर्कुलर मोशन, ठीक है। तो यहाँ भी हम कैसे पाथ पे मूव कर रहे हैं, एक कर्व्ड पाथ पे मूव कर रहे हैं, तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ, Two dimensional motion. किसका हुआ, Two dimensional motion. ये भी 2D motion का है एग्जाम्पल हो गया, और ये दोनों भी किसके, 2D motion के एग्जाम्पल, ठीक है भाई। तो आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले पहले प्रोजेक्टाइल मोशन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, और उसके बाद सर्कुलर मोशन। शुरू करते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है, प्रोजेक्टाइल मोशन, प्रोजेक्टाइल मोशन। ये मैंने क्या बताया कि अगर किसी भी पार्टिकल को आप हॉरिजॉन्टल के साथ, ठीक है, अदर देन जीरो डिग्री अगर एंगल पे अगर किसी भी पार्टिकल को प्रोजेक्ट कर रहे हो तो उसका मोशन जो होता है उसको क्या बोलते हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन। यानी पार्टिकल लिया, जैसे मान लो सपोज यार क्रिकेट खेलते हो, ठीक है, जैसे ही बॉल आया आप ऐसे हिट करते हो, तो ये जो हिट करते हो तो क्या होता है कि ये बॉल आया, ये यू रफ्तार से अब जाना शुरू कर दिया, ठीक है, तो ये पार्टिकल कुछ ऐसे जाता है बॉल, तो ये भी किसका एग्जाम्पल है, प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है। तो प्रोजेक्टाइल मोशन का मतलब क्या हुआ कि अगर किसी भी पार्टिकल को, ठीक है, हॉरिजॉन्टल के साथ अदर देन जीरो डिग्री पे अगर प्रोजेक्ट किया गया हो, ठीक है, प्रोजेक्ट करना मतलब वही जैसे थ्रो करना हो गया, ठीक है, तो प्रोजेक्ट किया गया हो तो उसका मोशन जो होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, प्रोजेक्टाइल मोशन। तो इसका डेफिनेशन लिख लेते हैं कि if an object, if an object is projected, ठीक है, at an angle, projected at an angle theta other than, other than किससे, जीरो डिग्री से, other than zero degree with horizontal, with horizontal, then motion of that particle, motion of that particle is called projectile motion, is called projectile motion. क्या बोलेंगे इसको, प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है। अब एक बात देखते हैं, पहले इसके मोशन को डील करें उससे पहले थोड़ा मैथमेटिक्स का कुछ पार्ट यूज होगा, ट्रिग्नोमेट्री का, साइन थीटा, कॉस थीटा, इन सब की वैल्यू आएगी, ठीक है, फॉर्मूले वगैरह आएंगे उसमें। तो पहले उनकी वैल्यू लिख लेते हैं कि साइन थर्टी की वैल्यू किसके बराबर आएगा, तो ये होता है one by two, one by two. Sine zero किसके बराबर, तो जीरो जीरो के बराबर। साइन फोर्टी फाइव तो ये आएगा वन बाई रूट टू। जब भी फॉर्मूला आएगा ना तो आपको साइन थीटा कॉस थीटा के टर्म्स में आएगा, ठीक है, और वो इसकी वैल्यू आपको पुट करनी रहेगी, ठीक है। तो साइन सिक्सटी इक्वल्स टू क्या दिया रहेगा, तो रूट थ्री बाई टू के बराबर, ठीक है। साइन नाइन्टी कितना होता है, तो ये वन के बराबर, ठीक है। नेक्स्ट कॉस जीरो डिग्री तो वन, कॉस थर्टी तो ये कितना आ जाएगा, तो रूट थ्री बाई टू। एक तरीके से बस ये वैल्यू रिवर्स हो रही है, ठीक है। कॉस फोर्टी फाइव डिग्री तो ये होता है one by root two, cos sixty one by two और कॉस नाइन्टी कितना, जीरो, ठीक है। कोई ज़्यादा टफ नहीं है याद करना, आप ये वैल्यू याद करोगे यहाँ से निकाल लोगे, ठीक है। तो चलो यार फिर देखते हैं हम लोग कि इसमें कौन-कौन सी क्वांटिटी से हमें डील करना होगा, ठीक है। तीन तरह की क्वांटिटीज आएंगे, ठीक है। पहले ये क्वांटिटी आएगी time of flight, time of flight, ये चीज़ याद होगा सभी को, मैंने मोशन अंडर ग्रेविटी में थोड़ा सा डिस्कस किया था इसके बारे में, ठीक है। टाइम ऑफ फ्लाइट, ठीक है। टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होता है कि जितने टाइम के लिए पार्टिकल जो रहता है वो एयर में रहता है, ठीक है। जैसे मान लो हमने ऊपर की तरफ थ्रो किया या किसी थीटा एंगल पे थ्रो किया, तो जितने टाइम तक के लिए पार्टिकल एयर में रहा ग्राउंड पे पहुंचने से पहले, वो टाइम हमारा क्या होता है, टाइम ऑफ फ्लाइट। उसका डेफिनेशन मैंने वहां पे लिखा रखा है आपको मोशन अंडर ग्रेविटी में, ठीक है, यहाँ नहीं लिखा रहा मैं। ये टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होगा, कैपिटल टी से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है टी इक्वल्स टू, अगर ये थीटा हमेशा ध्यान रखना किसके साथ ले रहे हैं, हॉरिजॉन्टल के साथ। अगर आपको कभी कंफ्यूज करने के लिए वर्टिकल के साथ दिया तो भी आप हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा निकाल सकते हो, ठीक है।
तो ये जो फॉर्मूला होता है time period T equals to क्या होता है, two U sine theta upon G, ठीक है। जी की वैल्यू यार सभी को पता है, तीन तीन टर्म्स में बताया था, ठीक है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर या 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। कुछ नहीं दिया हो क्या यूज करेंगे, 10। ये u क्या है, इनिशियल वेलोसिटी, u क्या है हमारा, इनिशियल वेलोसिटी, ठीक है। यहां से देखो थीटा क्या है हमारा, तो एंगल विथ हॉरिजॉन्टल, थीटा क्या है हमारा, एंगल विथ हॉरिजॉन्टल। याद करो, जैसे मान लो अगर आपको ये दिया रहे कि थीटा की वैल्यू 30 डिग्री है, कि हमने पार्टिकल को 30 डिग्री पे प्रोजेक्ट किया, तो पता है यार साइन 30 उठा के पुट कर दो। कुछ ये, ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको कि ये साइन कॉस ये सब होता क्या। अभी बस आप फॉर्मूला बस ध्यान रख लेना, ठीक है। जब आप 10th class में आओगे तो आपको ये साइन कॉस ये सब और भी आते हैं 3-4, तो उनके बारे में डिटेल में पढ़ाया जाएगा, ठीक है। अभी बस ये ध्यान रखना है कि जहाँ पे साइन है तो साइन 30 वैल्यू उठा के पुट करो, ठीक है। चलो सेकंड क्या आता है, रेंज के बारे में। सेकंड क्या आता है, रेंज क्या होता है, इसको डिनोट करते हैं हम लोग कैपिटल आर से। तो एक बात देखो कि जैसे ही हमने पार्टिकल को you velocity से थ्रो किया तो ये कुछ हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ये डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, ठीक है। तो ये ग्राउंड पे आने से पहले जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कवर करता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रेंज। जैसे आप लोगों ने यार कभी ऐसा चैलेंज लगाया होगा कि हाँ यार कौन ज़्यादा दूर तक फेंकता है, तो वो एक तरीके से हम लोग क्या बोल रहे हैं कि कौन किस, आ, कौन जो है ज़्यादा दूर तक जो बॉल फेंक रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि किसका रेंज जो है वो ज़्यादा है। अगर कोई 10 मीटर तक फेंक रहा है और कोई 50 मीटर तक फेंक पा रहा है, यानी दूसरे वाले पर्सन का रेंज क्या है, ज़्यादा। तो रेंज क्या हो गया कि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जो भी इस प्रोजेक्टाइल के द्वारा, इस बॉल जो भी बॉल को थ्रो कर रहे हैं, इस बॉल को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोजेक्टाइल। और इसका जो मोशन होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन। तो क्या लिखेंगे कि maximum horizontal distance, maximum horizontal distance covered by projectile, ठीक है। वैसे तो बॉल ऑब्जेक्ट लिख सकते हैं, प्रोजेक्टाइल थोड़ा स्टैंडर्ड लगता है, ठीक है। By projectile is called range, is called range, horizontal range भी बोलते हैं इसको, ठीक है, याद रखना आप लोग। तो इसका फॉर्मूला क्या आता है, तो रेंज का फॉर्मूला आर इक्वल्स टू तो U square sine theta U square sine theta into cos theta into two by g. क्या होता है? Two U square sine theta cos theta by g के बराबर। ठीक है भाई, ये फॉर्मूला आप लोग ध्यान रखना, थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन कोई दिक्कत नहीं, धीरे धीरे याद कर लेंगे। थर्ड आता है क्या कि मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम हाइट, ठीक है। तो चलो यार, मैक्सिमम हाइट इसको डिनोट करते हैं हम लोग कैपिटल एच से। किससे डिनोट करते हैं? तो कैपिटल एच से। यानी एक बार देखो, जैसे ही हमने थ्रो किया तो ये पार्टिकल क्या हो गया, थोड़ा ऊपर जा रहा है, धीरे धीरे ऐसे गया ऐसे गया, यहाँ तक मैक्सिमम जा रहा है वर्टिकल डायरेक्शन में, जो मैक्सिमम कहाँ तक जा रहा है, इस पॉइंट तक। उसके बाद फिर से नीचे आना शुरू कर दिया, ठीक है, मतलब पहले ऊपर चढ़ा फिर उसके बाद नीचे आना शुरू किया। तो ये जो वर्टिकल डायरेक्शन में मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है वही क्या हो गया हमारा एक तरीके से मैक्सिमम हाइट। तो क्या होगा कि maximum vertical displacement, maximum displacement, ठीक है, इन ऑफ प्रोजेक्टाइल लिख लेते हैं, of projectile in vertical direction, किस डायरेक्शन में, vertical direction is called maximum height, is called maximum height. इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, मैक्सिमम हाइट, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होगा, टेंशन मत लेना, एक एग्जांपल लेकर के मैं सारी चीज़ें कैसे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे वो भी बताऊंगा मैं, ठीक है। ये क्या होगा, एच इक्वल्स टू तो u square sine square theta, यानी साइन थीटा का स्क्वायर अपॉन टू जी, ठीक है। चाहो तो ऐसे याद रख सकते हो कि you sine theta और इस पूरे का स्क्वायर बाई टू जी, ठीक है भाई। तो ये हमारा किसका फॉर्मूला हो गया, मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला। ठीक है, हम लोग एक, ठीक है, एक क्वेश्चन देख लेते हैं कि ताकि इससे पता चलेगा कि कैसे फॉर्मूले को अप्लाई करना है, ठीक है। तो चलो यार, ये हॉरिजॉन्टल हो गया, ठीक है, एक्स, ये वाई एक्सिस। यहां से एक पार्टिकल को 30 मीटर पर सेकेंड से थ्रो किया हमने, कितने एंगल पे, 60 डिग्री पे। कितने डिग्री पे, 60 डिग्री पे, ठीक है। ये मोशन ऐसा होगा, हमें क्या निकालना है, तो टाइम ऑफ फ्लाइट, ठीक है, दूसरा ये मैक्सिमम हाइट और तीसरा रेंज। ये तीन चीज़ें निकालनी, तीन चीज़ें हमने पढ़ा।
तो चलो यार, पहला फॉर्मूला क्या होता है पहले का, ये चीज़ एक बात ध्यान रखना कि जब आप फॉर्मूला अप्लाई करना तो ये देखना कि आप जो एंगल दिया हुआ है वो किसके साथ दिया हुआ है। हमने जो भी फॉर्मूले लिखे हैं उसमें एंगल किसके साथ है, हॉरिजॉन्टल के साथ, ठीक है। तो ये चीज़ का ध्यान रखना। तो time period, time of flight का फॉर्मूला तो two u sine theta upon g, यही है। तो क्या लिखेंगे, तो टू इंटू इनिशियल वेलोसिटी कितनी, थर्टी, साइन सिक्सटी और अपॉन कितना, जी की वैल्यू किसके बराबर, टेन, ये से कैंसिल आउट हुआ। साइन सिक्सटी किसके बराबर, रूट थ्री बाई टू, तो ये कितना आएगा, तो two into three into root three by two, two से टू कैंसिल आउट हुआ, कितना आएगा, थ्री रूट थ्री सेकेंड, ठीक है। आंसर देख के डरना नहीं है अपने को, ठीक है। चलो बी पार्ट देखते हैं। बी पार्ट अगर देखें तो मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला क्या था, तो एच इक्वल्स टू तो you sine theta का स्क्वायर अपॉन टू जी, ठीक है। You sine theta निकालना, तो यू की वैल्यू कितनी है, थर्टी, साइन सिक्सटी, साइन कितना आएगा सिक्सटी, पूरे का square upon two into ten, समझ आ रहा है सभी को। फिर से साइन सिक्सटी किसके बराबर, तो रूट थ्री बाई टू। तो चलो यार इसका स्क्वायर कर रहे हैं तो थर्टी इंटू थर्टी इंटू, दो बार लिख दिया अपन। साइन सिक्सटी लिखना है तो क्या लिखेंगे, तो root three by two into root three by two upon कितना, तो टू इंटू टेन, टेन से ये कैंसिल आउट हो जाएगा और टू से कितने टाइम्स, फिफ्टीन टाइम्स, यही आएगा। Root three into root three कितना, थ्री, किसके बराबर हो जाएगा, तो fifteen into three forty five by four metre, ठीक है। यानी ये पार्टिकल कितना ऊपर जाएगा, तो फोर्टी फाइव बाई फोर मीटर तक, ठीक है। चलो सी पार्ट देखते हैं, जो रेंज निकालना है, तो रेंज का फॉर्मूला क्या होता है, रेंज आर इक्वल्स टू कितना, तो u square into two sine theta cos theta upon कितना, जी, यही फॉर्मूला था। तो चलो यार you square की वैल्यू कितनी, तो थर्टी का स्क्वायर यानी thirty into thirty into two into sine sixty, क्या लिखेंगे, साइन सिक्सटी इंटू कितना, कॉस सिक्सटी अपॉन जी, जी की वैल्यू टेन, ठीक है।
तो sine sixty root three by two, cos sixty one by two. तो चलो यार, देखने में डर तो नहीं लग रहा सभी को, तो यहाँ देखते हैं। Thirty into three into two into sine sixty root three by two और कॉस सिक्सटी तो वन बाई टू। टू ने टू को मार दिया, टू से फिफ्टीन टाइम्स कितना होगा, तो फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, तो कितना आएगा forty five root three metre, ठीक है। यानी वो पार्टिकल कितना दूर जाएगा, तो forty five root three metre तक, ठीक है। तो अब चाहो तो आप भी अगर बॉल फेंक रहे हो, वेलोसिटी पता है, एंगल पता है, तो कितना दूर जाएगा ये हमें पता चल जाएगा, ठीक। तो चलो यार नेक्स्ट अपना एक सेकंड एग्जांपल हमने Two dimensional motion में क्या लिया था, सर्कुलर मोशन, ठीक है। तो चलो देखते हैं सर्कुलर मोशन, इसके बारे में भी थोड़ा बहुत हम लोग पढ़ना है। सर्कुलर मोशन, ठीक है। सर्कुलर मोशन क्या होगा कि जब भी अगर कोई भी पार्टिकल होगा तो अगर सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है, अगर पाथ हो जो जिस पाथ पे मूव कर रहा है अगर वो कैसा है, सर्कुलर है, तो उसके मोशन को हम लोग क्या बोलते हैं, सर्कुलर मोशन। ये रेडियस कितना आर और ये क्या हो गया ओ, इसको क्या बोलते हैं, सेंटर, ठीक है। एक पार्टिकल है या एक पर्सन है, वो आराम से ऐसे मूव कर रहा है, ठीक है। तो क्या लिख देते हैं कि if a particle moves on a circular path, particle moves on a circular path, circular path, then motion of that particle, motion of that particle is circular motion, ठीक है। अगर कोई भी पार्टिकल हो सर्कुलर मोशन, सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है तो वो कौन सा मोशन का एग्जाम्पल होगा, सर्कुलर मोशन। एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग क्या लिख सकते हैं कि motion of tip of hand of watch, ठीक है, या निडल ऑफ वॉच, ठीक है। कोई भी वॉच है उसकी जो भी निडल होते हैं उसके टिप का जो मोशन होता है वो कैसा होता है, सर्कुलर मोशन, ठीक है। तो चलो यार अब ये जो सर्कुलर मोशन होगा वो दो तरीके का होगा, ठीक है। एक बार हमें देखना है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन और एक बार नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। तो चलो यार ये जो सर्कुलर मोशन होता है वो दो तरीके का होता है, एक कौन सा होगा यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन और दूसरा नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, ठीक है। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन पहले देख लेते हैं। पहले क्या देख लेते हैं कि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्या होता है।
Uniform circular motion. तो अगर मान लो पार्टिकल जो है जब सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है तो अगर इक्वल टाइम में वो इक्वल डिस्टेंस अगर कवर कर रहा है, जैसे सपोज ये सर्कुलर पाथ है जिस पे अगर एक पार्टिकल मूव कर रहा है, ये रेडियस मान लो आर है, ठीक है, तो ये पहले 10 मीटर वो कितने में जा रहा है, ये मान लो 10 मीटर जाने में एक सेकेंड लगा, अगला 10 मीटर जाने में एक सेकेंड लगा, फिर अगला 10 मीटर जाने में एक सेकेंड लगा। तो अगर कुछ इस तरीके का मोशन हो रहा है कि पार्टिकल जो है वो सर्कुलर पाथ पे इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है इक्वल टाइम इंटरवल में, तो वो किसका एग्जाम्पल होगा, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, ठीक है। तो जी क्या लिखेंगे कि if a particle, if a particle covers equal distance in equal interval of time, equal interval of time, ठीक है, ऑन सर्कुलर ट्रैक या circular path, then it will be, then that motion will be कैसा, uniform circular motion, that motion will be uniform circular motion, ठीक है। अब एक बात देखो यार, जैसे इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है कि जो वॉच होता है, जैसे अगर उसका सेकंड का जो हैंड होता है वो हर एक सेकंड में कितना इक्वल टाइम ट्रेवल करता है, ठीक है। या अगर our hand, hand की बात करें या फिर मिनट हैंड की बात करें, वो सब क्या होते हैं, इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर करते हैं। तो क्या लिख सकते हैं कि मोशन ऑफ, एग्जाम्पल के तौर पे, तो motion of hands of watch, ये किसका एग्जाम्पल होगा, तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का, ठीक है। अब एक बात देखो कि ये जो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन जो होता है वो एक्सेलरेटेड मोशन होता है। जी हाँ, सही बात है, ये एक्सेलरेटेड मोशन होता है। कैसे, तो देखो यार, बात तो लिखा हुआ है यूनिफॉर्म, लेकिन फिर भी ये कैसा मोशन होता है, यूनि एक्सेलरेटेड मोशन। कैसा मोशन, एक्सेलरेटेड मोशन। कैसे, एक बात देखते हैं कि यार एक बात देखो कि इस केस में जब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है तो वो इक्वल डिस्टेंस इक्वल टाइम में ट्रैवल कर रहा है, यानी स्पीड कैसा होता है, कांस्टेंट। स्पीड कैसा है भाई, कांस्टेंट। इस सर्कुलर मोशन में जो स्पीड होता है वो कांस्टेंट होता है, फिर भी ये एक्सेलरेटेड मोशन होता है। कैसे, तो देखते हैं। मान लो अगर एक पार्टिकल एक ट्रायंगुलर पाथ पे मूव कर रहा है, कैसे पाथ पे, ट्रायंगुलर पाथ पे, तो ये ऐसे जाएगा, जब यहाँ पहुँचेगा तो अपनी वेलोसिटी का डायरेक्शन उसको चेंज करना पड़ेगा, और जब यहाँ पे पहुँचा तो फिर से उसको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। वैसे ही अगर ये स्क्वायर है तो स्क्वायर के केस में क्या होगा कि पार्टिकल अभी इधर की तरफ जा रहा है, जैसे ही यहाँ पहुँचेगा तो फिर से डायरेक्शन चेंज, यहाँ पे पहुँचा फिर से डायरेक्शन चेंज, यहाँ पे पहुँचा फिर से डायरेक्शन चेंज। यानी जितना साइड्स है, जैसे थ्री, तीन साइड्स है इसमें, इसमें चार है, तो वेलोसिटी का डायरेक्शन कितनी बार चेंज हो रहा है, तीन बार, इसमें चार बार। और हमें पता है कि यार एक सर्कल जो होता है वो क्या होता है कि बोल सकते हैं कि इनफाइनाइट नंबर ऑफ साइड्स से मिल के बना हुआ होता है, ठीक है। जैसे जैसे मान लो सपोज ये अगर इसके बाद अगर ऐसा पाँच फाइव साइड्स वाला बनाए, इसके बाद सिक्स बनाए, धीरे धीरे अगर नंबर ऑफ साइड्स अगर बढ़ाते जाएं, अगर इनफाइनाइट साइड्स कर दें तो हमें कैसा पाथ मिलेगा, सर्कुलर पाथ। यानी जब अगर पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा होगा तो उसे इनफाइनाइट टाइम्स अपनी वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज करना होगा। क्योंकि यहाँ से देखो कि ट्रायंगल वाले पाथ पे मूव कर रहा है तो तीन बार, स्क्वायर या रेक्टेंगल वाले पाथ पे चार, इसमें पाँच। तो अगर इनफाइनाइट साइड्स हैं तो कितनी बार चेंज करना पड़ेगा, इनफाइनाइट टाइम्स। यानी हर एक पॉइंट पे पार्टिकल की वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज होगा, लेकिन स्पीड यानी जो मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी होगा वो कैसा होगा, कांस्टेंट, लेकिन डायरेक्शन क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। और अगर वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी, तो अगर डायरेक्शन चेंज तो वेलोसिटी चेंज, ठीक है। तो यानी अगर वेलोसिटी चेंज हो रहा है तो वो कैसा मोशन होगा, एक्सेलरेशन आ गया, ठीक है। तो कैसा मोशन, एक्सेलरेटेड मोशन। तो एक बार देखो, जब भी अगर एक पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे मूव करता है तो हमेशा उसकी वेलोसिटी का जो डायरेक्शन होता है, जैसे इस पॉइंट पे इसके टेंजेंट के लॉन्ग, इस पॉइंट पे इसके टेंजेंट के लॉन्ग, इस पॉइंट पे इसके टेंजेंट के लॉन्ग, इस पे इधर की तरफ। तो एक बार सोचो कि हर एक पॉइंट पे वेलोसिटी का जो डायरेक्शन हो रहा है वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, ठीक है। और किसके तरफ, टेंजेंट के अलॉन्ग, किसकी तरफ, टेंजेंट के अलॉन्ग। याद होगा आपको कि अगर एक स्ट्रिंग में मैं इधर स्टोन अगर बांध करके इसको ऐसे रोटेट कराऊं, तो सपोज सडनली अगर स्टोन अगर ब्रेक हो, सॉरी, स्ट्रिंग ब्रेक होता है तो क्या होता है, स्टोन सीधे ऐसे जाता है, ऐसे ही जाता है। जैसे मान लो अगर इधर की तरफ यहाँ पे रहा तो इधर, यहाँ पे रहा तो इधर जाता है। क्यों? क्योंकि इस पर्टिकुलर टाइम पे जो स्टोन के पास जो वेलोसिटी है वो किधर है, इधर के डायरेक्शन में। जब यहाँ पे है तो इधर के डायरेक्शन, ठीक है। तो इसीलिए जैसे ही वो ब्रेक होगा वो टेंजेंट के अलॉन्ग जाता है, स्ट्रेट लाइन पाथ, ठीक है। तो ये देख लिया अपन ने कि वेलोसिटी का डायरेक्शन क्या होगा, और वो हमेशा हर एक पॉइंट पे वेलोसिटी क्या होगा, चेंज होगा। इसीलिए ये कैसा मोशन होता है, एक्सेलरेटेड मोशन। कैसा मोशन, एक्सेलरेटेड Accelerated motion क्यों? क्योंकि direction of velocity changes, direction of velocity changes at all points, changes at all points, ठीक है। तो चलो यार ये हो गया हमारा कौन सा यूनिफॉर्म। चलो नेक्स्ट पार्ट टाइप देखते हैं हम लोग, नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। कौन सा? नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। ये क्या होगा? तो अब एक बात देखो यार, इसमें क्या होगा, स्पीड भी चेंज होगा, कुछ खास नहीं, इसमें क्या होगा, स्पीड भी चेंज हो जाएगी। जैसे मान लो पहले क्या होगा कि अगर सपोज पार्टिकल ये, ये वाले सर्कुलर पाथ पे जिसका रेडियस क्या है आर, तो यहाँ पे अगर स्पीड कितनी है 10 मीटर पर सेकेंड, थोड़ी देर बाद यहाँ 20 हो गई, थोड़ी देर बाद 50 हो गई, 60 हो गई, या फिर ये स्पीड इंक्रीज हो सकता है या फिर डिक्रीज भी हो सकता है, ठीक है। जैसे मान लो सपोज अगर सर्कुलर पाथ पे आप दौड़ रहे हो, धीरे धीरे रुकोगे भी तो वहाँ पे स्पीड क्या हो रही है, कम हो रही है। अगर सपोज दौड़ना स्टार्ट कर रहे हो तो धीरे धीरे स्पीड बढ़ाओगे तो वहाँ पे स्पीड बढ़ रही है, ठीक है। तो ये क्या होता है कि इस केस में कि इक्वल टाइम में, इक्वल टाइम में अनइक्वल डिस्टेंस ट्रैवल करता है, तो क्या लिखेंगे, covers unequal distance, unequal distance in equal time interval, equal time interval, ठीक है। अनइक्वल डिस्टेंस कवर करेगा वो किसने, इक्वल टाइम इंटरवल में, या ऐसे बोल सकते हो अनइक्वल टाइम इंटरवल में वो इक्वल डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, ठीक है। तो ये भी लिख लेते हैं कि covers unequal, sorry, equal distance in unequal time interval, unequal time interval, ठीक है। इसमें क्या होगा कि स्पीड जो होगी वो इंक्रीज भी हो सकती है और डिक्रीज भी, स्पीड में इंक्रीज और में इंक्रीज और डिक्रीज, स्पीड हो सकता है कि क्या हो, इंक्रीज हो या फिर डिक्रीज हो सकता है, ठीक है। तो ये ऑब्वियसली ये कैसा मोशन होगा, एक्सेलरेटेड मोशन। कैसा होगा, एक्सेलरेटेड मोशन। तो ये हो गया अपने पास क्या कि कुछ ये टाइप्स ऑफ सर्कुलर मोशन, ठीक है। अब एक बात देखो यार, जब अगर पार्टिकल स्ट्रेट लाइन पाथ पे मूव कर रहा था तो हम लोग उस समय डिस्प्लेसमेंट की, वेलोसिटी की, एक्सेलरेशन की बात करते थे, ठीक है। तो वो सारे जो डिस्प्लेसमेंट होते थे, एक्सेलरेशन होते थे या वेलोसिटी होती थी, वो कैसे होते थे, linear, linear displacement, linear velocity या लीनियर एक्सेलरेशन। लेकिन जब पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे मूव करेगा तो उस केस में हम लोग बात करेंगे किसकी, तो ये एंगुलर क्वांटिटीज की, मतलब वहाँ पे लीनियर होता था, अब यहाँ पे क्या होगा, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, एंगुलर वेलोसिटी या फिर एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है। तो चलो यार पहला देखते हैं हम लोग। तो जैसे मान लो एक पार्टिकल है, वो सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है, रेडियस कितना है, आर के बराबर। किसी टाइम पे वो अगर यहाँ पे है और थोड़े टाइम के बाद अगर वो यहाँ पे पहुँच गया, ठीक है, तो जो एंगल वो रोटेट होता है, वो कितना एंगल रोटेट हुआ, ये थीटा, इतना एंगल वो रोटेट हुआ। तो यही एंगल जो होता है इसी को हम लोग बोलते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। इसी को क्या बोलते हैं, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। अब एक बात देखो, ये इसको किससे डिनोट करेंगे, थीटा से। किससे डिनोट करते हैं, थीटा से। और ये जो थीटा इक्वल्स टू होता है, तो ये होता है arc length upon radius. Theta equals to क्या होगा, आर्क लेंथ अपॉन रेडियस के बराबर, यानी theta equals to L upon कितना, आर। ये एल क्या है, तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड, एक तरीके से बोल सकते हैं जो पार्टिकल जितना डिस्टेंस ये ट्रेवल किया, ठीक है। तो थीटा इक्वल्स टू कितना आएगा, एल अपॉन are. इसका एसआई यूनिट क्या होता है, रेडियन। एसआई यूनिट क्या होता है भाई, रेडियन। इसके अलावा एक और यूनिट हम लोग यूज करते हैं, डिग्री। जैसे आप लोगों ने यूज किया होगा ये 30 डिग्री, 40 डिग्री, 60 डिग्री, ठीक है। लेकिन एसआई यूनिट जो होता है वो क्या होता है, रेडियन, ठीक है। तो चलो यार एक बार देखते हैं कि ये रेडियन और डिग्री में कन्वर्ट कैसे करते हैं, ठीक है। तो एक चीज़ देखो कि हमने क्या किया कि जब भी अगर एंगल को रेडियन में मेजर करना हो, ठीक है, तो डिग्री में तो सिंपल है यार, 30 डिग्री, 60 डिग्री, 40 डिग्री, ये सब बचपन से यूज करते आ रहे हैं। लेकिन जब रेडियन में यूज करेंगे तो उस समय ये पाई के टर्म्स में लिखते हैं, ठीक है। जैसे 30 डिग्री लिखते हैं, इसके ऊपर एक यहाँ पे डॉट लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, जैसे पाई के टर्म्स में लिखेंगे और उसके ऊपर ये सी लिखते हैं। तो ये किसमें है कि ये कि-, क्या लिखा जाएगा कि पाई रेडियन है, कितना ये पाई रेडियन है, ठीक है। तो जब रेडियन में लिख रहे होंगे तो उस समय सारे जो वैल्यू होंगी जैसे 30, 60, ये सारी वैल्यू हमारी किसके टर्म्स में आएंगी, पाई के टर्म में। डरना नहीं अपने को, अभी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो एक बात देखो क्या किया हमने कि जो 180 डिग्री होता है उसी को एक हमने नाम दे दिया कि हम उसको रेडियन में पाई रेडियन बोलेंगे, कुछ अलग नहीं है। 180 डिग्री का जो एंगल था उसी को हमने क्या बोल दिया कि हम इसको पाई रेडियन बोलेंगे, एक यूनिट डिफाइन किया था, ठीक है। जैसे मान लो 1 मीटर होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं कि यार इस 1 मीटर को हम लोग 100 सेंटीमीटर बोलेंगे। तो वैसे ही 180 डिग्री को हमने क्या नाम दे दिया कि इसको पाई रेडियन बोलते हैं, ठीक है। तो 90 डिग्री को क्या लिखोगे, तो इधर हाफ किया अपन ने तो इधर भी हाफ कर देंगे, यानी पाई बाई टू रेडियन, ठीक है।
60 डिग्री के लिए क्या लिखोगे, तो एक बार देखो, तो इसको किससे डिवाइड किया, 3 से, तो क्या लिखेंगे, तो पाई बाई थ्री रेडियन। तो ये कुछ नहीं, डरने वाली कोई बात नहीं है, आपको अगर डिग्री में आता है तो कन्वर्ट कर सकते हो। कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो देखो डिग्री को अगर कन्वर्ट करना हो रेडियन में, डिग्री को किसमें कन्वर्ट करना हो, रेडियन में, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो मल्टीप्लाई विथ, मल्टीप्लाई विथ किससे, तो पाई बाई 180 डिग्री से, ठीक है। किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पाई बाई 180 से। वही अगर रेडियन को डिग्री में करना हो, रेडियन को किसमें कन्वर्ट करना हो, डिग्री में, तो क्या लिखेंगे, किससे मल्टीप्लाई, तो multiply with 180 degree upon pi, 180 degree upon pi radian. जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं, मान लो मुझे 30 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है, ठीक है, 30 डिग्री को किसमें, रेडियन में कन्वर्ट करना है। तो चलो यार, जब रेडियन में कन्वर्ट करना हो तो किससे मल्टीप्लाई करते हैं, तो पाई बाई 180 से। तो क्या लिखेंगे, 30 degree into pi radian upon 180 degree, ठीक है। तो ये क्या होगा, 6 टाइम्स, तो ये कितना आ जाएगा, पाई बाई 6 रेडियन, ठीक है। अगर मान लो 45 डिग्री को कन्वर्ट करना हो, 45 डिग्री को किसमें, रेडियन में कन्वर्ट करना हो, तो क्या लिखेंगे, तो 45 degree into pi radian upon 180 degree. ये कितने टाइम्स, 4 टाइम्स, तो क्या आएगा, पाई बाई 4 रेडियन, ठीक है। वैसे ही अगर डिग्री को रेडियन में करना हो, सॉरी रेडियन को डिग्री में, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो 180 बाई पाई से। तो इसका भी एक एग्जांपल ले लेते हैं कि मान लो हमें कन्वर्ट करना है पाई बाई 3 रेडियन को, पाई बाई 3 रेडियन को डिग्री में, किसमें कन्वर्ट करना है, डिग्री में। तो चलो जब डिग-, रेडियन को डिग्री में करना हो तो किससे मल्टीप्लाई करते हैं, तो 180 बाई पाई से। तो क्या लिखेंगे, pi by 3 radian into 180 degree by pi radian. Pi से पाई कैंसिल आउट, 60 डिग्री, ठीक है। तो ये हुआ हमारा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या होता है कि angle rotated by the body on a circular path. तो लिख सकते हैं इसको कि एंगल रोटेटेड बाई या एंगल मूव्ड बाई बॉडी या particle on a circular path, particle on a circular path, ठीक है। इसी को क्या बोलेंगे हम लोग, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। क्या बोलेंगे इसको, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट देखते हैं हम लोग एंगुलर वेलोसिटी।
तो एक बात देखो यार कि लीनियर वेलोसिटी क्या होता है, तो rate of change of linear displacement, यानी एक सेकेंड में पार्टिकल कितना मीटर डिस्प्लेस हो रहा है। तो एंगुलर वेलोसिटी क्या होगा कि rate of change of angular displacement, यानी वो पार्टिकल एक सेकेंड में कितना एंगल रोटेट हो रहा है, 30 degree, 60 degree, 2 radian, pi radian, 6 radian, ठीक है। तो हमारा क्या होगा कि अगर पार्टिकल ऐसे सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है, ठीक है, अगर वो टी टाइम में कितना रोटेट हुआ, थीटा, कितना रोटेट हुआ टी टाइम में वो रोटेट हुआ कितना, थीटा। तो एंगुलर वेलोसिटी कितना, तो एंगुलर वेलोसिटी जो आएगा, एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है, angular velocity omega equals to, इसको डिनोट करते हैं डब्ल्यू से, थोड़ा कर्व्ड वाले डब्ल्यू से, ठीक है, इसको क्या पढ़ते हैं हम लोग, ओमेगा, क्या बोलते हैं इसको, ओमेगा। ओमेगा इक्वल्स टू क्या होगा, तो angular displacement, angular displacement upon time interval, क्या आएगा भाई, angular displacement upon time interval, ठीक है। ये ओमेगा को क्या लिखेंगे, तो omega equals to angular displacement किससे डिनोट करते हैं, थीटा से, और टाइम को टी से। तो ओमेगा इक्वल्स टू क्या आएगा, थीटा अपॉन टी। और ये इसका एसआई यूनिट क्या होगा भाई, तो एसआई यूनिट जो आएगा वो आएगा रेडियन पर सेकेंड। एसआई यूनिट क्या आएगा, तो रेडियन पर सेकेंड, ठीक है, कि कितना रेडियन वो एंगल एक सेकेंड में रोटेट हो रहा है। तो क्या लिखेंगे, angular velocity, the angle rotated by body या angle moved by body in one second, by body in one second. एक सेकेंड में जो बॉडी जो है वो कितना एंगल मूव कर रही है वो हमें क्या बताएगा, एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है। एक और चीज़ देखते हैं यार कि इस एंगुलर वेलोसिटी का रिलेशन हम लोग देख लेते हैं लीनियर वेलोसिटी के साथ, ठीक है। तो हमने देखा कि ओमेगा इक्वल्स टू क्या आया, theta upon T. Omega equals to क्या आया, थीटा अपॉन टी। और थीटा को क्या लिख सकते हैं, तो एल बाई आर, ये आर क्या होगा, रेडियस ऑफ सर्कल। तो थीटा इक्वल्स टू क्या हो गया, L upon R into T, और यही क्या हो गया, ओमेगा। डिस्टेंस अपॉन टाइम, एक चीज ध्यान रखो, एल क्या है, डिस्टेंस ट्रेवल्ड, एल क्या है हमारा, डिस्टेंस ट्रेवल्ड, टी क्या है हमारा, टाइम, ठीक है। तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड अपॉन टाइम को हम लोग क्या बोलते हैं, स्पीड। तो यहाँ से क्या होगा कि omega equals to speed upon radius, यानी स्पीड, कौन सा स्पीड, लीनियर स्पीड, क्या होगा, linear speed V equals to कितना होगा, तो आर इंटू ओमेगा, ठीक है। तो कभी-कभी ऐसा होगा कि आपको एंगुलर वेलोसिटी दिया हुआ रहेगा, रेडियस दिया हुआ रहेगा, v निकालना रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन हो जाएंगे। इसी से एक और चीज़ देखते हैं, एंगुलर एक्सेलरेशन क्या आएगा यहाँ पे, एंगुलर एक्सेलरेशन। ये एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा, ठीक है, एंगुलर एक्सेलरेशन। तो एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा, जैसे पार्टिकल ऐसे सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है, ठीक है। अभी इसकी एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है, ओमेगा वन, बाद में कितनी हो गई, ओमेगा टू हो गई। तो ये एंगुलर एक्सेलरेशन क्या बताएगा कि rate of change of angular velocity, angular acceleration क्या होगा हमारा, एंगुलर एक्सेलरेशन जो आएगा वो क्या होगा हमारा, तो rate of change of, rate of change of angular velocity, यानी किस रेट से एंगुलर वेलोसिटी चेंज हो रही है, और किस रेट से एंगुलर वेलोसिटी चेंज हो रही है, मतलब कि एक सेकेंड में एंगुलर वेलोसिटी कितने से बढ़ रहा है। जैसे एक्सेलरेशन क्या बताता है, लीनियर एक्सेलरेशन, कि एक सेकेंड में वेलोसिटी कितने से बढ़ी, दस से बीस हुई, या बीस से चालीस हो गया, या पचास से साठ हो गया, ठीक है। तो वैसे ही एंगुलर एक्सेलरेशन क्या बताएगा कि किस रेट से एंगुलर वेलोसिटी बढ़ रही है। इसको किससे डिनोट करते हैं, अल्फा से। अल्फा इक्वल्स टू तो कितना आएगा, ओमेगा अपॉन, यानी change in angular velocity. Change in angular velocity को किससे डिनोट करेंगे, तो मैंने बताया था कि किसी भी क्वांटिटी में अगर चेंज निकालना हो तो किससे डिनोट करते हैं, डेल्टा ऑफ that quantity, यानी delta omega upon delta T. यही क्या होगा, एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है। इसका एसआई यूनिट क्या होगा, एसआई यूनिट, तो एसआई यूनिट क्या होगा, तो radian per second square, radian per second square. अब एक बात देखो, हो सकता है कि ओमेगा बढ़ भी सकता है, जैसे पहले दस से बीस, बीस से तीस हुआ, या कम भी हो सकता है। तो ये अल्फा क्या हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी। तो क्या लिख सकते हैं कि alpha can be, alpha can be positive और नेगेटिव और क्या जीरो। ये एग्जैक्टली जो है जैसा लीनियर एक्सेलरेशन होता था वैसे ही एंगुलर एक्सेलरेशन है, ठीक है। ये हो गया एंगुलर एक्सेलरेशन। अब एक और चीज़ जो लास्ट हमें देखनी है कि यार जैसा इक्वेशन ऑफ मोशन हमारा वहाँ पे होता था लीनियर क्वांटिटीज के लिए, तो वैसे ही इक्वेशन ऑफ मोशन हमारा इसके लिए भी होता है, ठीक है, इक्वेशन ऑफ मोशन, ठीक है।
दोनों एक साथ लिखता हूँ मैं, लीनियर वाला, ठीक है, और एक बार एंगुलर वाला, दोनों एक साथ लिखते हैं, लीनियर वाला और एंगुलर वाला, ठीक है भाई। तो एक बार देखो, लीनियर वाला पहला इक्वेशन क्या था, तो v बराबर u plus A T, जहाँ पे u क्या होता था, initial velocity, v final, a acceleration, t time. यहाँ पे क्या आएगा, तो omega equals to omega naught plus alpha into t. Omega naught क्या होगा, इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन, क्या होगा, initial angular acceleration, sorry initial angular velocity. यहाँ पे ओमेगा क्या होगा, ओमेगा नॉट, तो initial angular velocity, initial angular velocity, ठीक है। जैसे वहाँ पे हम लोग कैलकुलेट करते थे कि हाँ यार कैसे इनिशियल वेलोसिटी कैलकुलेट करते थे, वैसे ही एग्जैक्टली क्या आएगा, इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी आएगा। ओमेगा क्या है हमारा, final angular velocity, final angular velocity, और अल्फा क्या आएगा, तो हमारा एंगुलर एक्सेलरेशन, और टी क्या है, टी तो सभी को पता ही है, टाइम, एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है। तो चलो यार सेकंड इक्वेशन क्या होता था वहाँ पे, तो s बराबर U T plus half A T square, S बराबर क्या होता था, U T plus half A T square. यहाँ पे क्या आएगा, तो theta equals to omega naught T plus half alpha T square. Theta equals to क्या होगा, omega naught T plus half alpha T square. यहाँ पे थीटा क्या होगा, तो एंगुलर डिस्प्ले डिस्प्लेसमेंट, थीटा क्या होगा हमारा, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तीसरा इक्वेशन क्या होता था, we square बराबर U square plus two A S, और ये तीसरा यहाँ पे क्या होगा, तो omega square equals to omega naught square plus two alpha into theta, ठीक है भाई। तो ये जैसा हम लोग यहाँ पे अप्लाई करते थे वैसा ही यहाँ पे अप्लाई करेंगे, ठीक है। जैसे मान लो अगर बोला जाए कि एक पार्टिकल है अभी टेन रेडियन पर सेकेंड से बढ़ रहा है, ठीक है। तो चलो यार एक क्वेश्चन देख लेते हैं जिससे थोड़ा अप्लाई करने आ जाए, बाकी वैसे एप्लीकेशन इजी है, जैसा यहाँ पे था वैसा ही वहाँ पे भी है, लेकिन एक क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि एक पार्टिकल है, ठीक है, कि इसकी इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी ये दिया हुआ है कि पार्टिकल की इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है, इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी ठीक है, वो किसके बराबर है, तो इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी कितनी है, तो 10 रेडियन पर सेकेंड है, ठीक है। और एंगुलर एक्सेलरेशन दिया हुआ है, एंगुलर एक्सेलरेशन 1 या 2 रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। हमें ये निकालना है पहला पार्ट कि एंगुलर वेलोसिटी यानी omega at t equals to 3 second. दूसरे पार्ट में थीटा की वैल्यू निकालनी है at t equals to 3 second, कितना एंगल वो रोटेट होगा। तो चलो यार, पहला पार्ट क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन अगर देखें तो देखो क्या क्या दिया हुआ है, सबसे पहले वो लिख लेते हैं। तो क्या दे रखा है, इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी यानी ओमेगा नॉट क्या दे रखा है, 10 रेडियन पर सेकेंड। एंगुलर एक्सेलरेशन क्या दे रखा है, तो alpha equals to 2 radian per second square. हमें क्या निकालना है, ओमेगा। तो कौन सा इक्वेशन, फर्स्ट, तो ओमेगा की वैल्यू निकालनी है तो क्या करेंगे, omega equals to omega naught plus alpha into T, कितना आएगा, 10 प्लस 2 इंटू कितने टाइम में, 3, तो कितना आ जाएगा 10 प्लस 6, कितना आ जाएगा 16 रेडियन पर सेकेंड, ठीक है भाई। बी पार्ट निकालना है थीटा की वैल्यू, तो थीटा इक्वल्स टू क्या होता है, तो theta equals to omega naught T plus half alpha T square. तो ओमेगा नॉट कितना है, तो ओमेगा नॉट कितना है 10, टाइम कितना है 3, अल्फा कितना है 2 और टाइम कितना है 3, तो यानी 9। 2 ने 2 को मार दिया, 30 प्लस 9 कितना आ जाएगा 39 रेडियन, ठीक है। तो ये हमारा आज अपना मोशन चैप्टर खत्म हुआ, ठीक है।